आपके साथ राहूल सन्हा, आज बीजेपी ने 2024 के लोगसबा चुनाव के लिए अपना संकल्प पत्र जारी कर दिया। पीम मोदी ने दिल्ली में बीजेपी हेटक्वाटर में संकल्प पत्र का लोकारपन किया, बीजेपी के संकल्प पत्र में सभी वर्गों पर फोकस किया गया है, खास कर हिंदुस्तान का मध्यम वर्ग इस देश की रीड है, ऐसे में मध्यम वर्ग का खास ख्याल रखा गया है अगर आप मद्यम वर्ग परिवास से हैं तो आपके लिए बीजेपी का ये गोश्णा पत्र बेहत खास हो सकता है ये रिपोर्ट देखे मोदी की गारंटी है सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर को आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा मोदी की गारंटी है कि मुप राशन की योजना आने वाले पांच साथ तक जारी रहे है केवल इधर उधर की बाते हैं युवा तो नोकरी के लिए थड़प रहे इंडिये को चार सो का आकड़ा पार करना है तो बीजे पी को तीन सो सतर सीटों का आकड़ा किसी भी हाल में पार करना ही होगा धुआधार चुनावी परचार के साथ वादों और इरादों की सخت से सخت जरुवत है अगले पांच सालों तक फिर से सरकार में बने रहने के लिए मोधी सरकार हर वोदाओं चल रही है ताकि चुनावी मैदान में विपक्ष को चारों खाने चित किया जा सके बीजेपी की ये 24 कैरट की गारंटी कितनी सची है इसके लिए आपको मिडल कलास को दी गई गारंटी को समझना होगा मोधी की गारंटी घर का सपना होगा पूरा हर परिवार का सपना होता है अपना घर पिछले दस सालों में कई सुधार किये जिनसे घर का सपना पूरा हो सके रेरा से रियल स्टेट क्षेतर में पारदर्शिता आई आगे भी और कई सुधार किये जाने का वादा किया गया जिन से मध्यम वर्गिये परिवार के घर का सपना पूरा हो इसमें पंजी करण की खीबत को कम करना, निर्मान की लागत कम करना, आसानी से नक्षा पास कराना शामिल है मोदी की गैरेंटी मिलेगा रोजगार का अफसर बीजेपी भारत के स्टार्टप का और अधिक विस्तार टीर टू और टीर थ्री शहरों में करने की गैरेंटी दी है इसके साथ भारत को परेटन हब और सर्विसेज का ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर बनाने का वादा किया ताकि देश में हाई वैलियू रोजगार के मौके मिल पाएं मोदी की गैरेंटी स्वास्त सेवाओं का विस्तार मध्यम वर्ग परिवारों को अच्छी स्वास्त सेवाएं कम कीमत पर मिल सकें इसके लिए बीजेपी ने एमस और आयुश्मान आरोग के मंदिर का विस्तार किया जन और श्रदी केंदरों पर सस्ती दवाएं उपलब्त कराई 315 नए मेटिकल कॉलेज इस्थापित किये पार्टी इन सब विवस्ताओं का विस्तार करके हमारे मध्य वर्गिये परिवार जनों के स्वस्त जीवन की गारेंटी दी है आज जो बुजूर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मध्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सब्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजूर्ग को आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा अपने कारेकाल में उन्होंने ऐसा कोई बड़ा काम नहीं किया जो सारे देश के जनता को, युवाओं को, किसानों को उससे लाब हो अब युवाँ तो नोकरी के लिए थड़प रहे रास्ते पे आये मोदी की गैरेंटी, इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास आने वाले समय में आधुनिक साड़क नेटवर्क, आधुनिक रेल नेटवर्क, इलेक्ट्री गाड़ियों के चार्जिंग सेशन, नए हवाईय डो, किफायती 5G और 6G टेकनालोजी पर ध्यान करिद्रित करके मध्यम वर्गिये परिवार जनों के जीवन को आसान बनाने की गैरेंटी दी है मोदी की गैरेंटी, परियावरण अनुकूल शहर का विकास आम जन्मानस का जीवन सुकम हो, व्यवस्तित हो, परियावरण के मताबिक हो, इसके लिए बीजेपी के घोशना पत्र में खास गैरेंटी है इसके तहट पार्क, खेल के मैदान जैसे अधिक हरी जगों का विकास करने का वादा किया तो जीलों और तालाबों जैसे जलाश्यों को पुनर जीवित करने की गैरेंटी दी गई ताकि शहरों को परियावरण अनुकूल और लोगों के रहने योग सुविधा युक्त बनाया जा सके ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया